शायर की ताजा खबरे देखने के लिए इन्वी से न्यूज को यूटूब पर लाइक करें सब्सक्राइब करें साथ ही बेल आइकान दबाना ना भूले केंद्र की गाइडलाइन जारी है लेकिन राजजत तैय करेगा आसल में कैसा होगा लॉकडाउन चार कोरोना संक्रमन के खत्रों को देखते हुए केंद्र सरकार ने लॉकडाउन चार की घोशना की है और 31 मई तक पूरे देश में लॉकडाउन को बढ़ा दिया केंद्र ये ग्रुह मत्राले के द्वारा चारी दिशा निर्धेशों के मताबिक लॉकडाउन की स्तिती और स्वरुप क्या होगा अब इसका फैसला राजजसरकार कर सकेंगे ऐसे में अब जवाब देही भी राजजसरकारों को ही होगी कोरोना वायरस का संक्रमन तेजी से पढ़ रहा है देश भर में कोरोना संक्रमन फैलता जारा है जिसे देखते हुए केंद्र सरकार ने लॉकडाउन चार की घोषना कर दी सरकार ने स्तिती को देखते हुए 31 मई तक पूरे देश में लॉकडाउन को बढ़ा दिया और गुरुहमंत्राले ने इसके लिए दिशा निर्देश जारी कर दिये लॉकडाउन की स्तिती और स्वरुप क्या होगा अब इसका फैसला राज्य सरकार कर सकेंगे क्योंकि राज्य को निर्देश दिया है कि जल से जल अपने अपने राज्य के जोन के निहाए कोरुणा से निपटने के मुद्धो पर राज्य सरकारे लगातार केंद्र सरकार को निशाने पर ले रही थी कि वो खुद फैसला नहीं ले पा रही है राज्यो की एक और शिकायद जोन के वर्गी करन को ले कर थी जो आप तक केंदर सरकार तैक कर रही थी ऐसे में केंदर सरकार ने लॉकडाउन 4 के व्यापक दिशा निर्देश तो तैक कर दिये है लेकिन किस तरह किस हद तक लागू किया जाना चाहिए या फैसला राज्यो की सरकार उपर छोड़ दिया गया है अब कोरोना वाइरस के संकट से निपटने के लिए राज्यो सरकार की जवाबते ही जाता होगी इन बीचिया न्यूज के लिए अभिशेक पांसी की रिपोर्ट